नमस्कार, ये आकाशवाणी है। अभी आप सानू शर्मा से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भगवान बिरसा मुंडा की जयंती, जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर बिहार के जमुई से 6,600 करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं का शुभारंभ किया। झारखंड और महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार जोरों पर। एसएंडपी ग्लोबल रेटिंग ने वित्तीय वर्ष 2026-27 तक भारत की सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर 6.5 से 7 प्रतिशत के बीच रहने का अनुमान लगाया। देश भर में गुरु नानक जयंती और कार्तिक पूर्णिमा धार्मिक हर्षोल्लास के साथ मनाई जा रही है। श्रीलंका की सत्तारूढ़ नेशनल पीपुल्स पावर पार्टी ने संसदीय चुनाव में भारी जीत दर्ज की। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जनजातीय गौरव दिवस पर आज बिहार के जमुई में 6,600 करोड़ रुपए से अधिक की कई विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने कहा कि इन परियोजनाओं का उद्देश्य जनजातीय समुदाय का उत्थान और ग्रामीण तथा दूरदराज के क्षेत्र में बुनियादी ढांचे में सुधार करना है। श्री मोदी ने भगवान बिरसा मुंडा के जीवन और समृद्ध आदिवासी विरासत और संस्कृति पर आधारित एक प्रदर्शनी का भी उद्घाटन किया। इस मौके पर उन्होंने स्मारक सिक्का और डाक टिकट भी जारी किए। प्रधानमंत्री ने दो जनजातीय स्वतंत्रता सेनानियों के संग्रहालय और दो जनजातीय अनुसंधान संस्थानों का भी उद्घाटन किया। इसका उद्देश्य जनजातीय समुदायों के समृद्ध इतिहास और विरासत को संरक्षित करना है। प्रधानमंत्री जमुई से वर्चुअल माध्यम से पीएम जनमन अभियान के अंतर्गत बनाए गए ग्यारह हजार घरों के गृह प्रवेश में भी शामिल हुए। प्रधानमंत्री ने कहा कि उनकी सरकार जनजातीय समुदाय की विरासत और संस्कृति के संरक्षण के लिए प्रतिबद्ध है। जमुई में श्री मोदी ने कहा कि सरकार ने पीएम जनमन और धरती आबा जनजातीय उत्कर्ष ग्राम अभियान शुरू किया है। प्रधानमंत्री ने जनजातीय समाज के लिए इस तरह के पहल तैयार करने के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के विचारों के प्रति कृतज्ञता प्रकट की। प्रधानमंत्री ने इस अवसर पर आदिवासी बहुल जिले में बिरसा मुंडा गौरव उपवन शुरू करने की घोषणा की। उन्होंने देश के आदिवासी गौरव, विरासत, संस्कृति तथा परंपरा के साथ न्याय नहीं करने के लिए पूर्ववर्ती सरकार की आलोचना की। श्री मोदी ने कहा कि हमने आदिवासी बहुल क्षेत्र को आकांक्षी जिले में बदल दिया है। प्रधानमंत्री ने जनजातीय समुदाय के ज्ञान और परंपरा की प्रशंसा करते हुए उन्हें संरक्षित करने पर बल दिया। प्रधानमंत्री ने कहा कि हम जनजातियों की शिक्षा, उपचार और रोजगार पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। श्री मोदी ने कहा कि जनजातीय समुदाय की 20 लाख लखपति दीदी को सरकारी सहायता प्रदान की गई है। इस समारोह में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री जुएल ओरम, केंद्रीय मंत्री चिराग पासवान और अन्य गणमान्य व्यक्ति भी उपस्थित थे। इस अवसर पर प्रधानमंत्री ने बिरसा मुंडा के वंशज बुधराम मुंडा और शहीद सिद्धो कान्हू के परिवार के सदस्य मंडल मुर्मू को भी सम्मानित किया। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा है कि भगवान बिरसा मुंडा देश के स्वाधीनता आंदोलन के महानतम नायकों में से एक है। श्री शाह ने जनजातीय गौरव दिवस पर आज नई दिल्ली के बांसेरा पार्क में बिरसा मुंडा की प्रतिमा का अनावरण किया। उन्होंने कहा कि जनजातीय समुदाय सदैव भगवान बिरसा मुंडा का आभारी रहेंगे। गृहमंत्री ने कहा कि कम उम्र में ही भगवान बिरसा मुंडा ने अपने जीवन राष्ट्रीय और जनजातीय लोगों के उत्थान के लिए समर्पित कर दिया था। अगरतला में भगवान बिरसा मुंडा की जयंती पर कार्यक्रम को संबोधित करते हुए केंद्रीय संचार एवं पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि जनजातीय समुदाय का इतिहास महान और विस्तृत है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में पुराने संसद भवन के प्रांगण में भगवान बिरसा मुंडा की प्रतिमा पर श्रद्धांजलि अर्पित की। भगवान बिरसा मुंडा की आज एक सौ पचासवीं जयंती है। इस दिन को जनजातीय गौरव दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। भगवान बिरसा मुंडा की जयंती प्रतिवर्ष 15 नवंबर को यह दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने जनजातीय गौरव दिवस की पूर्व संध्या पर कल शाम राष्ट्र को संबोधित करते हुए कहा था कि जनजातीय समुदाय के लोगों का तेजी से विकास करना सरकार की प्राथमिकता है। राष्ट्रपति के संदेश का आज शाम साढ़े पांच बजे एफएम गोल्ड और एफएम रेनबो नेटवर्क सहित विभिन्न स्टेशनों पर पुनः प्रसारण किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज नई दिल्ली में पहले बोडोलैंड महोत्सव का शुभारंभ करेंगे। दो दिन के महोत्सव का उद्देश्य बोडोलैंड, असम, पश्चिम बंगाल, नेपाल और पूर्वोत्तर के अंतर्राष्ट्रीय सीमावर्ती क्षेत्रों में रहने वाले बोडो समुदाय के लोगों को एकीकृत करना है। इस महोत्सव का विषय समृद्ध भारत के लिए शांति और सद्भाव है। झारखंड के दूसरे चरण और महाराष्ट्र के एक ही चरण में 20 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार चरम पर है। झारखंड विधानसभा चुनाव के दूसरे चरण के लिए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन और आईएनडीआईए गठबंधन के नेता प्रचार में जुटे हैं। धनबाद में टूटी में चुनावी सभा को भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और रक्षामंत्री राजनाथ सिंह ने झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की कड़ी आलोचना की। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी ने गोड्डा में कहा कि आईएनडीआईए गठबंधन के सत्ता में आने पर सभी वादे पूरे किए जाएँगे। राष्ट्रीय जनता दल के तेजस्वी प्रसाद यादव ने देवघर में कहा कि भाजपा धर्म और जाति के नाम पर समाज को बांट रही है। ऑल इंडिया स्टूडेंट यूनियन और वामपंथी दलों के नेता भी राज्य में चुनावी रैलियाँ और रोड शो कर रहे हैं। उधर महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव के लिए प्रचार तेज हो गया है। सभी राजनीतिक दलों के नेता राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में प्रचार कर रहे हैं। सांगली में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी शरद पवार के प्रमुख शरद पवार ने कहा कि भाजपा संविधान को बदलना चाहती है और समान विचारधारा वाले दल इसका विरोध करने के लिए महाविकास अघाड़ी के छत्र के नीचे एक साथ हैं। शिवसेना उद्धव ठाकरे प्रमुख उद्धव ठाकरे ने आश्वासन दिया कि अगर हमारी सरकार में सोयाबीन के न्यूनतम समर्थन मूल्य बढ़ाया जाएगा। केंद्रीय मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अमित शाह हिंगोली, यवतमाल और चंद्रपुर में प्रचार करेंगे। झारखंड और महाराष्ट्र दोनों राज्यों में मतगणना तेईस नवंबर को होगी। देश की सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर दो हज़ार सत्ताईस तक सालाना छह दशमलव पांच से सात प्रतिशत के बीच बढ़ने का अनुमान है। एसएंडपी ग्लोबल रेटिंग ने अपने नवीनतम रिपोर्ट में इसकी जानकारी दी। गुरु नानक जयंती आज देश विदेश में धार्मिक श्रद्धा और हर्षोल्लास के साथ मनाई जा रही है। सिख धर्म की स्थापना करने वाले सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव जी की जयंती को गुरु पर्व के रूप में भी मनाया जाता है। उनका जन्म चौदह सौ उनहत्तर में राय भाई दी तलवंडी में हुआ था। यह अब पाकिस्तान में है और इसे ननकाना साहिब के नाम से जाना जाता है। गुरु नानक देव जी ने अपने शिक्षाओं में समानता, प्रेम और ईश्वर के प्रति समर्पण पर बल दिया है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने इस अवसर पर लोगों को शुभकामनाएँ दी है। श्रीलंका की सत्तारूढ़ नेशनल पीपल्स पावर पार्टी ने संसद में दो तिहाई बहुमत हासिल करके शानदार जीत हासिल की है। वामपंथी गठबंधन में दो सौ पच्चीस संसदीय सदन की एक सौ उनसठ सीटें जीती है।
भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच चौथा तथा अंतिम T twenty cricket match Johannesburg के वांडरर्स स्टेडियम में खेला जाएगा। यह मैच आज रात साढ़े आठ बजे से शुरू होगा। तैंतालीसवां भारत अंतर्राष्ट्रीय व्यापार मेला नई दिल्ली के भारत मंडपम में जारी है। वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने कल इस चौदह दिवसीय मेले का उद्घाटन किया था। इसी के साथ यह समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।